आज है 20 मार्च और आज हम आपको दिखाना चाहते हैं कि हमारे घर में भी गुरेया ने अपना घूसला लगाया है और हम लोग उसके लिए दाना पानी की वेवस्ता करते और हम चाहते कि आप लोग भी करें आपकी जदा से जदा संदग्षित हो सके। और उनकी तादार बढ़ती रहे जैसा कि आकड़ों से पता चला कि गूसा गरया के संख्या बहुत कम बचिये तो हम लोग उसके लोग भी पेड लगाना पड़ेगा और उनके लिए मत्की की भी विवस्ता कर सकते हैंगी उसमें भी आराम से रह लेती हैं क्योंकि वह बहुत ही फ्रेंडली हैं और घर के अंदर भी घोसला बना के रह लेती हैं तो मत्की में भी उनके घर बना जाते हैं हमने बहुत सारे घरों में देखा है कि उन्होंने मटकी में भी घर बनाया है और पेड़ में बनाएंगी तो और ही अच्छा रहेगा क्योंकि वो बहुत ही अपने आपको सुरक्षित और सनग्षित महसूस करती हैं तो हम यह जाते हैं कि आप लोग भी हमारे जैसे उनको सनग्षित करने में मदद करें देखिए गोरेया खुदाफुद अपना भूसला ऐसे बना लेती हैं और इसमें बहुत ही आराम से रहती हैं और हमने इनके लिए गोसले लगाए थे लेकिन वो उसमें नहीं रही चले दिखाते हैं यह देखिए यह देखिए लगाया था लेकिन इसमें गोरेया नहीं रही तो पैय करके ऐसे गोसले ना लगाएं जिनमें गोरेया सहर महसूस नहीं कर रही है इससे पैसे के वेस्टेस भ आप से अन्रोध है कि आप भी हमारे वीडियो देख करके इंस्पायर हो और ज्यादा से ज्यादा पेड लगाए और जीव जन्तों को संरच्छित करें और उनकी संख्या बढ़ेगी तो उससे हमारे पर्यावरण में बहुत ही योगदार मिलेगा और यह दिया हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से जादा शेयर करें लाइक करें कमेंट करें आपकी कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और ज्यादा वीडियो बनाएंगे तो हमको नए-नए आडियास भी आप ही लोगों की थेख्रू मिलेगा तो अच्छा रहेएगा तो धन् झाल झाल